हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बच्चों की नाभि यानी कि उसके belly button के बारे में, जिसकी केयर हम शुरू के 10-15 दिन में ही करते हैं, क्योंकि जब बच्चा रहता है वह माँ के से अलग किया जाता है तो जो अम्बिलिकल कॉर्ड है उसको कट किया जाता है यानी कि गर्भनाल। फिर डॉक्टर हमसे बोलते हैं कि यह अपने आप ड्राई होना चाहिए, नहीं तो इन्फेक्शन हो सकता है बच्चों को। तो शुरू के 10-15 दिन जब तक वह अपने आप ड्राई होकर गिर नहीं जाती तब तक हम बच्चे की या बच्चे के उस पार्ट की बहुत केयर करते हैं belly button की। उसके बाद उसके बारे में बिल्कुल भूल जाते हैं। पर आप सोचिए कि इस पार्ट का कितना इम्पोर्टेंस है कि जब बच्चा माँ के शरीर में होता है, माँ के पेट में होता है, तब उसको जो न्यूट्रिशन मिलता है, माँ जो भी खाती है उससे उसको जो न्यूट्रिशन मिलता है वह इस गर्भनाल के द्वारा ही बच्चे की बॉडी में पहुंचा, जो ब्लड जाता है उसी से सारा न्यूट्रिशन उसको मिलता है और इस गर्भनाल से ही जो बच्चे की बॉडी में ब्लड जाता है उसी से उसका हार्ट भी पंप करता है। तो इस गर्भनाल का कितना इम्पोर्टेंस है और यह गर्भनाल नाभि से जुड़ी होती ही है, ये तो आपको मालूम ही है। और जब बच्चे की अम्बिलिकल कॉर्ड कट की जाती है तो इसके अंदर थोड़ा ब्लड रहता है और वह ब्लड सेव किया जाता है। आजकल बहुत सारी कॉर्ड ब्लड ब्लड बैंक्स हो गई हैं, वो अच्छा खासा अमाउंट लेती हैं और फिर उस इस जो ब्लड है उसको सेव करती हैं। तो आगे चल के अगर बच्चे को कोई बड़ी बीमारी हो जाती है या उसके ब्लड रिलेशन में किसी को कोई बड़ी बीमारी हो जाती है तो इससे उस वो ठीक हो सकती है, यहाँ तक कि कैंसर तक भी। तो आप सोचिए कि इस पार्ट का कितना इंपॉर्टेंस है belly button का, जिसके बारे में हम बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं। तो इस वीडियो में आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि कुछ ऐसे तेल जो अगर आप बच्चे की belly button यानी कि नाभि पे लगाएंगे तो उससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, बस से बल्कि उससे बच्चे को बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ उन तेलों के बारे में बताना आपको। बादाम का तेल, जी हाँ, बादाम का तेल अगर आप वन ड्रॉप बच्चे की belly button में रोज़ डालेंगे तो उससे क्या होगा कि बच्चे की याददाश्त तेज़ रहती है हमेशा। और बच्चे को भी कभी-कभी क्या होता है कि ड्राई आइज़ हो जाती है तो उसमें काफ़ी फ़ायदा होता है। और बादाम का तेल लगाने से बच्चे की जो स्किन है वो हमेशा ग्लो करती रहेगी। अगर आप coconut oil यानी कि खोपरे के तेल की एक बूंद बच्चे की नाभि में लगाएंगे तो उससे बच्चे के बालों में बहुत फ़र्क देखेंगे आप, उसके बाल घने हो जाएंगे, वह शाइन करने लगेंगे और आगे चल के जल्दी सफ़ेद भी नहीं होंगे। अगर हम वन ड्रॉप सरसों के तेल की, जैसे मैंने पहले भी बताया है, बच्चे की नाभि में लगाते हैं तो उससे बच्चे के पूरे स्किन ग्लो करती है, उससे बच्चे को बहुत फ़ायदा होता है। और सबसे ज़्यादा बच्चे के जो होंठ फट जाते हैं अधिकतर, वो हमेशा अच्छे रहेंगे, वो नहीं फटेंगे। और यहाँ तक कि हम बड़े अगर ऐसा करें तो हमारी जो एड़ियाँ फट जाती हैं वह भी सही हो जाएंगी। तो बच्चों को जो लिप होते हैं वह हमेशा गुलाबी बनाए रखने के लिए और शाइन करवाने के लिए हमें सरसों का तेल उसकी नाभि में हर रोज़ लगाना चाहिए।
जो बच्चे बड़े हो जाते हैं, जैसे पंद्रह से बीस साल के, उनको पिंपल्स आने लग जाते हैं। तो अगर वह दो बूंद नीम का जो तेल आता है, किसी भी केमिस्ट की दुकान से आप ले सकते हैं, वह अगर अपनी नाभि में लगाएंगे तो उससे उनको बहुत आराम होगा इन पिंपल्स में। तो मैंने ये जो oil बताए हैं इसको लगाए ज़रूर, क्योंकि इससे कोई साइड इफ़ेक्ट बच्चे को होने वाला नहीं है, उल्टा फ़ायदा ही होने वाला है। तो इसमें से कम से कम एक oil ऐसा रखिए जो आप बच्चों को रोज़ लगाना शुरू कीजिए। और पर एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो ये oil है यह प्योर होना चाहिए और इसमें कोई खुशबू वगैरह नहीं होना चाहिए। और दूसरा यह है कि हम जब oil लगाएं तो वह ड्रॉपर से लगाएं, क्योंकि हमको वन ड्रॉप ही डालना है। तो या तो आप आपकी उंगली में ले लीजिए एक ड्रॉप, या फिर सीधे बच्चे की नाभि में एक ड्रॉप डाल दीजिए और फिर दस से पंद्रह बार हल्के हल्के हाथों से उस पर मसाज कीजिए। और यह जहाँ तक हो रात को लगाएँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, पूरी रात बच्चे के शरीर पे रहेगा। और उसके बाद में सुबह जब बच्चे को नहलाएं तो इस जगह को जो नाभि है उसको अच्छे से गीले कपड़े ले लीजिए और उसे क्लीन कीजिए और बाद में सूखे कपड़े से भी इसको ड्राई कीजिएगा, क्योंकि क्या होता है कि अगर बच्चे के नाभि में थोड़ा सा भी पानी रह जाएगा तो उसको सर्दी बैठने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखिए और इस तरह से आप बच्चे को oil उनकी नाभि में ज़रूर लगाइए। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।
मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।